बाबा साब अम्बेटकर ने देश का सम्विधान बनाया सम्विधान में लिखा उन्होंने की भारत के अंदर जनतंत्र होगा इस जनतंत्र के अंदर चुनाव होंगे चुनाव में जनता वोट डालेगी वोट डालके जनता अपनी सरकार चुनेगी वो सरकार लोगों के सपनों को पूरा करने के लिए काम करेंगे बीजेपी कोई पसंद नहीं है बीजेपी नहीं चाहती चुनाव हो बीजेपी चाहती है कि चुनाव खतम हो जाए चुनाव होने ही नहीं ची चुनाव गंदी बात है इनके साफ से चिनाव गलत बात है इनके साब से MCD के अंदर 15 साल इन्होंने जम के लूटा लूटने के सारे दुनिया के रिकॉर्ड तोड़ दिये गिनीज बुक वालों की मीटिंग चल रही है कि भारती जन्ता पार्ट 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 नाम आने वाला है लूटने के बाद जब जन्ता में तरही तरही मच गई लोग दुखी हो गए 15 साल के इनके शासन के बाद और जन्ता ने मन बना लिया कि इस बार इनको मज़ा चखाएंगे और गुसा जाहिर करेंगे चुनाव आयोग ने ऐलान कर दिया कि हमाज शाम को पांच बजे नौ तारिख को नौ मार्च को शाम को पांच बजे चुनाव की डेट्स की गोशना की जाएगी चार तारिख को परधान मंतरी के दफ्तर से फोन जाता है चित्थी जाती है चुनाव कमिशनर को चुनाव रद कर दो पूरी दुनीय चे अंदे आज तक कैशा नहीं होगा कि पृधान मंत्री सीधे सीधे चिनाव कमישner को फोन करके और चिध्टी लिख ग कहते है कि चनाव रद करो इसलिए ये नफरत करते हैं बाबा साब अमेड करो ये कहते हैं बाबा साम बेवेट कर नहीं होता तो जनतंत्र नहीं होता इस देश के अंदर कल एक बीजेपी का बड़ा नेता मिला बोला जी मैंने तो अपने बीजेपी के बड़े नेताओं को बोल दिया ये चुनाव वनाओ का चक्कर छोड़ो M.C.D. में भी N.D.M.C. जैसा कर दो मैंने का इसका क्या मतलब है वो बोले जैसे N.D.M.C. में चुनाव ही नहीं होते N.D.M.C. में केंदर सरकार नॉमिनेट कर देती है बोले जी M.C.D. में भी यही हो जाना जाए अध्यक्ष मौदा इनका बस चले ना इस देश के अंदर सारे राच्च्चों में और देश में चुनाव कराना बंद कर दे le अरे साथ साल थे तुमारे बास सो रहे थे क्या साथ साल से कहां थे तुम लोग साथ साल से क्यों नहीं तुम लोगों ने साथ क्यों नहीं तुम लोगों ने यूनिफाई करने के लिए पैसे चाहिए हैं क्यों नहीं तुम लोगों ने यूनिफाई किया साथ साल से चुनाव के एक घंटे पहले तुम लोग चिठी लिख रहे हो अब सोके जागे हो कि अब यूनिफाई करोगे तो यूनिफाई नहीं करना चुनाव टालने है क्योंकि हार रहे है मेरी हाथ जोड के बिनती है हार जित लगी रहती है कभी ये पार्टी हारती है कभी वो पार्टी हारती है कभी आज बीजेपी हारती है आम आदमी पार्टी भी आरती है कर भी कॉंग्रेस आरती है देश बड़ा है देश की सोचो आज आम आदमी पार्टी है कल आम आदमी पार्टी हो सकता है ना हो आज बीजेपी है कल बीजेपी हो ना हो आज केजरी वाल है कल केजरी वाल नहीं होगा आज मोदी जी है कल मोदी नहीं होंगे कोई बड़ा नहीं है देश बड़ा है मुल्क बड़ा है कौम बड़ी है समाज बड़ा है देश को नहीं जुकने देना देश को नहीं टूटने देना देश को नहीं किसी भी हालत में देश में आज नहीं आने चाहिए यह लोग देश के साथ खिलवाड कर रहे ह लोग सम्विधान के साथ खिलवाड़ के अरह हम यूनिफाय करना चाहते हैं उन्होंने एक चिठ्थी लिख दी चुनावायोग को कि हम तीनों MCD को यूनिफाय कर रहे हैं इसलिए चुनावायोग उन्हें चुनाव टाल दिया है कल को दिसंबर में गुजरात के चुनाव हो और हैं अब जनता के रही है है यह घुरात हारेंगे अगर यह घुजरात हारेंगे तो यह 10 दिनो पहले चिठ्थी लिख देंगे चुनावायोग को कि हैं putting ami गुजरात के चुनाव टाल दो गुजरात के चुनाव टू जाएंगे अगली बार यहोग सब हारेंगे करक्खिये इनोंने भारिक जनतंतर है देश यह बरदास्त नहीं करने वाला जो इनोंने नो टंकी करक्खिया कि कहते हैं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है था कि हम तो जिए दुनिया के सबसे छोटी पार्टी फिर बिटर गए तुम लोग दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी दुनिया की सबसे छोटी पार्टी से डरके बाग गई क्या कायर हो यार हिम्मत है तो हिम्मत है तो चुनाओ लड़के दिखाओ वीजेपी वालो मान जाएंगे तुम हिम्मत है तो चुनाओ लड़के दिखाओ कहते हो चपन इंच का सीना है नहीं तो मान लो चपन इंच का सीना नहीं है जूट है यह कल मैंने देखा आपको भी बुरा लगा मैं आपके कमरे में जब चाही पिने आया आपने मेरे साथ अपना दुख शेयर किया कि जब एल जी साब ने भाशन शुरू किया यह सारे खड़े हो गए नारे लगाने क्या कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो और पीछे से दो जने कह रहे थे दारू के दुकाने बंद करो अब इनको भी नहीं पता आज नारे किस चीज के लगाने ओपर से आया तो था उपर से आया तो था तो दो जने कह रहे थे दारू के दुकान बंद करो आगे वाले कह रहे थे कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो फिर दूसरे वाले ने का बे आज कश्मीर आज कश्मीर वाला नारा लगाना है तो जैसे रैलियां होती हैं उसमें कुछ टीवी वाले मािक लगा देते हैं कि हाँ जी किस लिए आयो तो वो यू यू देखता है किस लिए क्या हाल बना दिया इनका इस लिए थोड़ी राजनी ते माय थे इसलिए थोड़ी राजनी ते माय थे एक पिक्चर आई थी बंटी और बबली उस पिक्चर में एक सीन था, कुछ लोग एक नेटा के घर के सामने जाते हैं, हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो, नेटा बाहर आता है क्या मांगे हैं, उनको पता ही ही क्या मांगे आज सारे देश की सारी भारते जंता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है इसलिए राजनीती करने आय थे पिक्चरों के पोस्टर अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे घर जाके बच्चे पुछेंगे पापा क्या काम करते हो पिक्चरों के पोस्टर लगाता हूं आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को विवेक अगनी होत्री के चर्णों में शरन लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधानमंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया आठ साल खरात कर दी है बताओ विवेक अगनी होत्री के चर्णों में उनको शरन लेनी पड़ रही है बचा लो बचा लो अगर किसी प्रधानमंत्री को कह रहे हैं कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी टैक्स फ्री क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौख है विवेक अगनी होत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जुने देख लेंगे कि दिन के अंदर टैक्स फ्री की क्या जूरूरत है यूट्यूब पे क्यो ने डल कल एक मैने अख़ खटर साब के खटर साब देखो ये फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके करेगा भाई साब कश्मीरों कश्मीरी पंडितों के नाम पे कोई कुछ लोग करोडों करोडों रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया क्या कर रहे हो यार आखे खोलो तुम लोग भेड़ बक्रियों के तरह हांक रखा है पूरे बीजेपी वालों को भेड़ बक्रियों के तरह हांक रहे हैं एक दिन बोले तीन काक्रिशी कानून लेके आए हैं बहुत शांदार हैं और फिर नीचे मेसेज आया भी सारे जने तारीफ परो मोदी जी वाह क्या मास्टर स्ट्रोक है और मेरे को याद है इसी सदन के अंदर इन लोगों ने उन तीनों कानून की खूब तारीफ की थी बोले क्या मास्टर स्ट्रोक है और क्या शांदार कानून लेक्या है एक साल के बाद फिर आया वे तीनों कानून वापस ले लिए ब म मास्टर स्टोप कैरे क्या हाल बना दिया आप लोगों का यार फिर थोड़े दिन बात बोले वहितारू की दुकानों के खिलाफ करू सारे जमें तारू की दुकान बंद करो दारू अब दारू ठीक हो गई प्डिली में आज कल तोो शोर्न करते हैं तुम लोग आप कश्मीर फाइल आ गई पहले क्रिशी का नूंद रोज काम दे रखा तुमको कुछ ना कुछ उपर से आ जाता है काम दे रखा आप दारू की दुका ने मेरा एक ही निवेदन है मेरे बीजेबी के साथियों से आप तो अपनी हो आप तो सबब मेरे छोटे भाई बड़े भाई विदूरी साब तो बड़े भाई है मेरे आप तो सारे अपने हो यार थोड़ा सा देश के बारे में सोचो थोड़ा देश के बारे में सोचो हिटलर भी देता था रोजगार देता था आई तिहास उठाके पड़ो उसने रोजगार तो दिया था इन्होंने क्या दिया आपको आपके बच्चों को नौकरी दी आपके घर में कोई खाने पिने का इंतिजाम करा आपकी बिजली का इंतिजाम करा केजरी वाल काम आता है आपके आपके घर में कोई बिमारों केजरी वाल दवाई पहुचाता मोधी दवाई नहीं पहुचाता केजरी वाल काम आया मैं बीजेपी के सारे कारे करता हूं से कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो बीजेपी के सारे सपोर्टर्स को कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो ये भेड़ चाल बंद करो, भेड़ बक्रियों के तरह हां करें या आपको ये सब बंद करो, दिमाग खोल के, सारे जने बीजे पी छोड़ के आम आदमी पार्टी में आ जाओ. आपको इजट मिलेगी, सम्मान मिलेगा, आपसे कता ही जुटे नारे ने लगवाएंगे, राष्ट निर्मान में आपको साथ लेंगे, राष्ट निर्मान करेंगे आपके साथ मिलेगे, ये पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे जुटी फिल्मों के, और जो भी करना हो, कम से कम्यार ये पिक्चर का प्रोमोशन करना तो बंद करो, ये कंदे लगते हो तुम लोग, अच्छी शोभानी देता आप लोगों को, या केंदर सरकार का नुमाइंदा माना जाता है, लगी साब ने भी हमारी सरकार के कितनी तारीफ करी, पचास परसेंट जीडीपी पांच साल के अंदर बढ़ गया, भारत में आज तक कभी किसी राज्य का नहीं बढ़ गया, इतने शांदार काम दिल्ली सरकार ने की हैं कि लगी साब ने भी दूसरी सरकार की, आम आदमी पार्टी की सरकार की भुरी भुरी शब्दों में तारिफ की, मैं लगी साब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं और इस धन्यवदाद परस्ताव का समर्धन करता हूं अब सरी अब सरी गोपाल रहेजिय माने विखास मंत्री द्वाला जन्यवाद परस्ताव परस्ताव के सादन के सामने है माने कि यह सदन उप्ताजेपाल द्वारा दिनांग 23 मार्थ 2022 को विखास में दिये गए विवाशन के लिए उनके परस्ती हार दिक अभार परकेट करता हूं यह परस्ताव सादन के सामने है जो इसके पक्ष में हा कहें जो इसके विरोध में ना कहें हा पक जीता हा पक जीता परस्ताव पारित्वा माने उप्राजपाल मोध्य को इसकी सूचना दे दिजाएंगे झाल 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